हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं पार्ट एक कक्षा ग्यारहवीं के इतिहास का, जिसका नाम है जी लेखन कला और शहरी जीवन, और हम करने वाले हैं जी इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं आपको सिंपल भाषा में बताऊं, वैसे बात जो नाइन्थ और टेंथ से मेरे साथ पढ़ते हुए आ रहे हैं उनको बहुत अच्छे से पता होगी ये बात, बट अगर आप नए बच्चे हो तो मैं आपको बता दूं, दो मार्क्स, तीन मार्क्स, चार मार्क्स, पाँच मार्क्स, छः मार्क्स, आठ मार्क्स का हर एक क्वेश्चन जो भी इस चैप्टर के अंदर से आने वाला है ना, वो इसी pdf के अंदर से मिलेगा आपको, ठीक है। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे जो पहली बार मेरी वीडियो पे आए, सर यार ऐसा थोड़ी ना होता है, हर एक क्वेश्चन जो इस चैप्टर से आएगा वो इसी pdf के अंदर से होगा। हाँ जी, हर एक क्वेश्चन। अगर दिमाग में कोई डाउट है तो याद है ना अभी एक हफ-, अ, दो हफ्ते पहले, है ना, ग्यारह बारह दिन पहले आपका जो था वो, अ, पोल साइंस का एग्जाम था, यस सर नो, यही एग्जाम था ना, यही ग्यारह, ये मैंने ग्यारह दिन पहले लाइव स्ट्रीम ली थी, लाइव है ये, लाइव सेक्शन पे है ना। एक तरफ रखे हुए थे मैंने आपके क्वेश्चन पेपर जो आया था उसी दिन बच्चों ने मेरे को pdf सेंड करी होती, और दूसरी तरफ रखे हुए थे मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने दो दिन पहले अपलोड करे थे एग्जाम से। हर एक क्वेश्चन मैच करवाया, वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन तक मैच, मैच करवाया है। वो क्वेश्चन आया था ना आपका कि जो इलेक्शन होते हैं और जो डेमोक्रेसी होती है, है ना, वो क्या होती है, अ, अ, two side of the same coin, है ना। चुनाव और जो आपके, अ, लोकतंत्र होता है वो एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है, है ना। अगर कोई दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता तो ऐसे क्वेश्चन नहीं बताता, मैंने बताया और डिट्टो आया है। पूरी pdf में चेक कर लेना, एक ही ऐसा वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन डाला था मैंने और वही आ गया। तो दिमाग में कोई डाउट मत रखना, पूरा पेपर इसी में से आने वाला जो मैं बताने वाला हूँ, ठीक है, ओके। और इस pdf का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इसके अंदर आंसर भी है। यस और नो। दो आपसे डिमांड है मेरी। पहली बात तो एक, आपने एक बात नोटिस करी होगी, मैंने दो मार्क्स, तीन मार्क्स, चार, पाँच, छः, आठ बोला। मैंने एक मार्क्स क्यों नहीं बोला? क्योंकि मैंने MCQ के लिए अलग से वीडियो अपलोड कर रखी है। देखो MCQ के लिए दो चीज़ें हैं, या तो आपको चैप्टर पूरा पता होना चाहिए, और मेरे को पता है अगर आप मेरे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो देख रहे हो तो पेपर तो इसमें से ही बनेगा, बट एक एक मार्क्स के लिए आपको अलग से MCQ की वीडियो देखनी पड़ेगी, और मेरे को पता है आपने चैप्टर नहीं पढ़ा होगा, तो इसके लिए MCQ की वीडियो देखना मस्ट है, है ना। वैसे तो नाइन्टी परसेंट MCQ मैं यहीं कवर करवा दूंगा आपके, बट फिर भी यार, है ना, मेरे को दिल की तसल्ली मिल जाए कि हाँ बच्चा अस्सी का अस्सी, अस्सी नंबर का पेपर पूरा का पूरा करके आएगा, उसके लिए आपको MCQ की वीडियो देखनी पड़ेगी, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस चैप्टर की वीडियो का एक्सप्लेनेशन भी मैंने बना रखा है, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसके दिमाग में मतलब थोड़ा सा इस चैप्टर को लेकर डाउट है तो वो भी वो वीडियो देख सकता है। बाकी चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हो गई बातें बहुत और चैप्टर शुरू कर देते हैं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, यहीं पर मैं हो सकता है कि आपके लिए MCQ वगैरह अपलोड करूँ, वैसे तो कर दिए होंगे, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। चलो जी शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि मेसोपोटामिया क्या है और मेसोपोटामिया की भौगोलिक स्थिति बताओ, या इराक भौगोलिक विविधता का देश है समझाओ, और इराक में मौजूद भौगोलिक विविधता को दर्शाने के लिए कुछ तथ्य बताओ। सिंपल क्वेश्चन है, आपको ध्यान से दिख रहा होगा।
कि यहाँ पर मेसोपोटामिया की बात करी गई है। पहली बात तो मेसोपोटामिया जो है वो इराक में पड़ता है, तो सेम ही बात है, है ना। अब देखो आपके अगर एग्जाम के अंदर इराक, इराक लिखा जाता है, है ना, तो इसका मतलब आज के इराक के बारे में नहीं जानना चाहता, मतलब ये नहीं जानना चाहता कि इराक क्या, वो बेसिकली मेसोपोटामिया के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, क्योंकि आपने तो इराक का रेफरेंस मेसोपोटामिया के उससे ही पढ़ा है, तो आपको मेसोपोटामिया के बारे में लिखना है। याद रखना इराक की भौगोलिक स्थिति पूछे तब भी मेसोपोटामिया के बारे में लिखना है आपको, यस और नो, और उसी के बारे में एक्सप्लेन करना है। तो पहले तो मैं बता देता हूँ कि मेसोपोटामिया है क्या। तो मेसोपोटामिया माना जाता है कि शहरी जीवन की शुरुआत सबसे पहले मेसोपोटामिया में हुई थी और मे-, मेसोपोटामिया आज, आज के टाइम में इराक राज्य में पड़ता है। मेसोपोटामिया दो वर्ड से मिलकर बना है, मेसोस और पोटामस। ये दोनों के दोनों यूनानी भाषा के शब्द हैं। मेसोस का मतलब होता है मध्य में, पोटामस का मतलब होता है नदी, यानी दो नदी के बीच का जो एरिया होता है ना उसको हम मेसोपोटामिया कहते हैं। ये कहाँ पर है? इराक के अंदर। सर ये दो रिवर कौन सी है? एक का नाम है दजला, एक का नाम है फरात। ठीक है जी, ये क्लियर हो गया। अब इसकी भौगोलिक स्थिति देख लेते हैं। और आप देख रहे हो ये है ना बेसिकली चैप्टर के नोट्स के की pdf है, ठीक है, उसका स्क्रीनशॉट है। और यहाँ पर देखो मैंने नोट्स के अंदर ही लिख दिया था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डिट्टो मिलेगा क्वेश्चन आपको। इस pdf के अंदर से हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। मेरी एक है ना गंदी आदत है, मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के pdf के अंदर भी इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट है। ये मत सोचना कि सर ने इसमें दो बार इंपॉर्टेंट बोला है तो ये करता हूँ, किसी में तीन बार बोला है तो पहले वो करता, ऊपर से लेकर नीचे तक हर एक क्वेश्चन करना है आपको। यस और नो। चलो आ जाते हैं, शुरू करते हैं। मो-, मेसोपोटामिया की भौगोलिक स्थिति देख लेते हैं। तो मेसोपोटामिया की भौगोलिक स्थिति निम्नलिखित है। अच्छा, आप, अ, सोच रहे हो कि सर हम खुद बना के लिख सकते हैं एग्जाम में? देखो अगर आपने अस्सी परसेंट चैप्टर अच्छे से समझा हुआ है तो आप खुद बना के लिख सकते हो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आपने नहीं कर रखा चैप्टर अच्छे से, ठीक है, सेवेंटी परसेंट या सिक्सटी या फिफ्टी परसेंट ही चैप्टर को अच्छे से कवर कर रखा है, नहीं कर रखा, सिर्फ मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो देख कर जा रहे हो, तो मेरी रिक्वेस्ट यही रहेगी कि pdf का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, डिट्टो लर्न, लर्न कर लेना, क्योंकि एग्जाम में बच्चों को ये दिक्कत नहीं आएगी कि उनको आंसर नहीं आता। आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो आंसर तो आएगा ही आएगा आपको हंड्रेड परसेंट, बट मेन चीज़ ये है कि आठ नंबर के क्वेश्चन में आप आठ नंबर ला पाते हो या नहीं ला पाते, वो मेन चीज़ है। ठीक है, अब आ जाते हैं जी नीचे वाले क्वेश्चन पे कि सबसे पहले मेसोपोटामिया के पूर्वोत्तर यानी ईस्ट वाला जो एरिया उसकी बात कर लेते हैं। तो मेसोपोटामिया का जो पूर्वोत्तर भाग है उसमें क्या है, ऊंचे ऊंचे मैदान है, ठीक है, और, अ, यहाँ पर, अ, पेड़ पौधे भी है, पर्वत श्रृंखला भी है, पूरे के पूरे फैले हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। साथ ही यहाँ पर साफ झरने भी हैं, जंगली फूल भी हैं यहाँ पर, और यहाँ पर है ना वर्षा भी प्राप्त होती है, और इसकी वजह से माना जाता है कि यहाँ पर खेती की शुरुआत हुई थी सात हज़ार से लेकर छः हज़ार ईसा पूर्व। अब आपको पता ही होगा मैंने सात हज़ार पहले क्यों लिखा है, क्योंकि टाइमलाइन के अकॉर्डिंग हम देखें ना तो ज़ीरो से सात हज़ार साल पहले यहाँ आता है और फिर छः हज़ार यहाँ आता है, तो इसलिए पहले मैंने सात हज़ार लिखा हुआ है, है ना। इसकी इन्फॉर्मेशन के लिए जब आप चैप्टर की फर्स्ट पार्ट, अगर ये समझ नहीं आया कि मैंने पहले सात हज़ार क्यों लिखा, तो चैप्टर के वीडियो का बिल्कुल फर्स्ट पार्ट ही देख लेना, तभी आपको समझ आ जाएगा। उसी के स्टार्टिंग के पाँच मिनट में मैंने बात आपको बता दी है, ठीक है। तो पूर्वोत्तर भाग में क्या है, यहाँ पर झरने वगैरह हैं, मैदान है, पेड़ पौधे हैं, पर्वत वगैरह है, साफ झरने, जंगली फूल, और माना जाता है कि यहीं पर सबसे पहले फसल जो है वो खेती बाड़ी शुरू हुई थी। उत्तर की बात करें तो यहाँ पर ऊंचे ऊंचे जो है वो, अ, ऊंची भूमि है, ठीक है, जिसको स्टेपी के घास के मैदान कहते हैं। तो ये वाला जो हिस्सा है ना स्टेपी के घास के मैदान का एरिया है। यहाँ पर पशुपालन, अ, जो है वो ज़्यादा होता है। यहाँ पर लोग जो है वो खेती जो है वो थोड़ा कम यूज़ करते हैं, यहाँ पर खेती कम करते हैं लोग, यहाँ पर जानवर वगैरह ज़्यादा पालते हैं, ठीक है।
सर्दियों में यहाँ पर जब वर्षा के बाद है ना, लोग भेड़ बकरियाँ ले भेड़ बकरियाँ यहाँ चराने के लिए लाते हैं वो, और जो छोटी छोटी झाड़ियाँ वगैरह और घास वगैरह उगी हुई होती है ना, उससे भरण पोषण करते हैं। यानी उत्तर के भाग में क्या है, हमारे बड़े बड़े मैदान हैं जिनको स्टेपी कहा जाता है, और यहाँ पर ज़्यादातर लोग जो है ना वो पशुपालन ही करते हैं। और जब सर्दियों के अंदर बर्फ़ यहाँ पर छट जाती है तो जो घास के बड़े बड़े मैदान बन जाते हैं ना, स्टेपी के बच जाते हैं, वहाँ पर जो झाड़ियाँ वगैरह उगी हुई होती है ना, तो वहाँ पर लोग अपने जानवरों को चराने के लिए आते हैं, ठीक है। अगर हम पूरब की बात करें, यही पूरब, यहाँ पर पूरब ये मेसोपोटामिया के जो पूरब वाला हिस्सा है, यहाँ पर दजला रिवर भी है और दजला की सहायक रिवर भी है, जो कहीं ना कहीं जो इराक के पास का पड़ोसी कंट्री है जिसका नाम है ईरान, उससे क्या है कि एक अच्छा परिवहन साधन प्रदान करता है। यानी हमारे जो दजला रिवर है ना, दजला रिवर से बहुत सारी चीज़ें मेसोपोटामिया से या मैं कहूँ इराक से ईरान भी जाती है और ईरान से इराक भी आती है, ठीक है ना, क्लियर है ना, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट वाले पॉइंट पे आ जाते हैं कि अगर मेसोपोटामिया के दक्षिणी भाग की बात करें तो याद रखना दक्षिणी भाग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले तो ये रेगिस्तान का इलाका है, ठीक है, और मैं आपको बता दूं ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए माना जाता है क्योंकि यहीं पर माना जाता है कि सबसे पहले लेखन प्रणाली शुरू हुई थी। चैप्टर का नाम ही है ना लेखन अ, अ, लेखन कला और शहरी जीवन, तो माना जाता है सबसे पहले लेखन कला यहीं पर शुरू हुई थी। दक्षिणी भाग एक रेगिस्तान वाला इलाका है, यहाँ पर जो है यही वह साधन है जहाँ सबसे पहले ये मतलब यही वो एरिया है जहाँ पर सबसे पहले जो है वो लेखन प्रणाली का विकास हुआ था। इन रेगिस्तान में शहरों के लिए भरण पोषण के साधन बन सकने की क्षमता थी, क्योंकि फरात और दजला रिवर उत्तरी पहाड़ों से निकलकर अपने साथ उपजाऊ और बारीक मिट्टी लाती लाती रही है। कभी कभार इन धाराओं से बाढ़ भी आ जाती है और पुराने ज़माने में यहाँ धाराएँ सिंचाई की नहरों का काम में देती थी और इसके गेहूँ और जो मटर वगैरह, मतलब सिंपल बता रखा है कि यहाँ पर वैसे तो ये रेगिस्तान वाला इलाका है बट फिर भी यहाँ पर खेती होती थी क्योंकि दजला और फरात रिवर पहाड़ों से आती थी, अपने साथ उपजाऊ मिट्टी लेकर आती थी, इसलिए यहाँ पर खेती होती थी। कभी कभार तो इन रिवर का फ्लो इतना तेज़ होता था, नदियों का फ्लो इतना तेज़ होता था कि यहाँ पर बाढ़ भी आ जाती थी। और पुराने समय में ये जो धाराएँ हैं, नदी है, वो कहीं ना कहीं हमारे सिंचाई सिंचाई का काम करती थी, यानी यहाँ पर खेती वगैरह पॉसिबल बनाती थी, ठीक है जी। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि मेसोपोटामिया की सभ्यता का विश्व में क्या योगदान है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ज़्यादातर पूछा जाता है, है ना। या मेसोपोटामिया सभ्यता का विश्व में क्या योगदान है, ठीक है। तो आपको बताना है कि मेसोपोटामिया इतना क्यों मशहूर है। तो माना जाता है कि जो हमारी कालगणना है, ठीक है, यानी एक मतलब कि क्या टाइम वगैरह का ये जो सिनेरियो है, माना जाता है कि ये सबसे पहले जो है गणित का और ये जो कालगणना का जो सिस्टम है ये मेसोपोटामिया की देन है, ये माना जाता है पहली बात तो। दूसरी बात, 1800 ईसा पूर्व के आसपास है ना कुछ पट्टिकाएँ मिली है जिसमें गुणा और भाग की तालिकाएँ, वर्ग और वर्गमूल और चक्रवृद्धि ब्याज जो है उसकी सारणी दी गई है, जिसमें उत्तर थोड़ा सा भिन्न है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर है ना बेसिकली हमें बहुत सारी पट्टिकाएँ मिली है जिसमें है ना बहुत सारे क्वेश्चंस वगैरह हैं मैथ्स के, जहाँ पर मल्टीप्लाई है ना और क्यूब रूट, स्क्वायर रूट है ना, और जो कंपाउंड इंटरेस्ट होता है ना उनके बहुत सारे क्वेश्चन वगैरह सॉल्व करा गया। और अगर आज के टाइम में उसे सॉल्व करें ना तो उसमें आंसर बिल्कुल हल्का सा आंसर गलत है। जैसे आंसर आ रहा है हमारा दो हज़ार पाँच सौ आठ रुपये, वहाँ पर आंसर आ रहा है दो हज़ार पाँच सौ सेवन पॉइंट आठ, मतलब बिल्कुल ज़ीरो पॉइंट टू का अंतर है, तो मतलब बहुत कम अंतर है। तो यानी उस समय मैथ के उसमें बहुत अच्छा था। और साथ में माना जाता है कि पृथ्वी जो है वो चारों ओर चंद्रमा जो है वो पृथ्वी के चारों ओर जो है चक्कर लगाता है, है ना। एक साल में बारह महीने होते हैं, बारह महीने एक महीने के अंदर जो है वो चार हफ्ते होते हैं, ओके। एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं और एक घंटे में साठ मिनट होता है। तो ये जो टाइम है ना, ये टाइम का जो सिस्टम है ये भी माना जाता है कि मेसोपोटामिया की देन है, ठीक है। और साथ में जब कभी सूर्य चंद्र ग्रहण वगैरह होते हैं तो ये चंद्र ग्रहण और ये पूरा एक वर्ष में कितने मास होते हैं, ये वाला जो सिस्टम है ना, ये हिसाब किताब भी हमने माना जाता है कि मेसोपोटामिया से ही लिया है। और एक और चीज़ बता देता हूँ, ये पूरा तारामंडल और आकाश मंडल के अंदर जो तारे वगैरह हैं इनकी भी स्थिति वगैरह जो है वो भी माना जाता है कि मेसोपोटामिया के टाइम से ही जो है उस पर नज़र रखी जाती थी। मतलब ये कि जैसे हम पोल स्टार होता है एक ही जगह रहता है, है ना, हिलता वगैरह नहीं है ये। तो बेसिकली ये जो चीज़ है ये भी हमारे मेसोपोटामिया की देन है। एक और चीज़ आप मेसोपोटामिया की देन लिखना, वो है जी टायर, व्हील, ठीक है, व्हील वगैरह जो होते हैं ना, ये भी माना जाता है कि मेसोपोटामिया की देन है। यस और नो, क्लियर हो गया, कोई दिक्कत? नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाओ कि सभ्यता के उद्भव में नदियों की महत्वपूर्ण भूमिका, नदियाँ महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, मेसोपोटामिया के संदर्भ में आंसर बताइए। तो सबसे पहले तो आपको यही बताना है कि मेसोपोटामिया दो रिवर के बीच का इलाका है, दजला और फरात के रिवर का। और ये जो रिवर है ये तुर्की के आर्मेनिया पर्वत से जो है आती है, यानी उसका उद्गम जो है वो इस तुर्की के आर्मेनिया पर्वत से हुआ है, ठीक है। वैसे तो हमारे जो इराक का इलाका है, मेसोपोटामिया का इलाका है, वो शुष्क है, बट यहाँ पर फिर भी खेती संभव हो पाई है। किसकी वजह से? सिर्फ और सिर्फ हमारे इन रिवर की वजह से। तो इसी वजह से रिवर जो होता है सभ्यता के उद्भव के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो जब रिवर आती है तो रिवर से पानी आता है, पानी आता है तो खेती हो पाती है पॉसिबल, और इसी की वजह से जो शिल्पकार है, जो पुजारी है, जो शासक है, जो सैनिक है, वो अपना काम ढंग से कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको खेती नहीं करनी पड़ती। मेरी बात समझना, अगर कोई अगर एक एरिया है, वहाँ पर जो किसान है अगर वो ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तभी तो जो पुजारी है, शासक है और जो सैनिक अपना काम और जो शिल्पकार है वो अपना काम कर पाएंगे। उनको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, उनको पता है कि खेती का प्रोडक्शन इतना हो रहा है कि हम हमें खाना मिलेगा, हमें खेत खुद खेती करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक तरह से इसलिए भी जो है वो रिवर जो है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और साथ में जो खाना बदोश चरवाहे होते हैं, आप ये भी लिख सकते हो कि रिवर एक जगह से दूसरी जगह जाने में भी बहुत ज़्यादा सहायता करती है। और साथ में खाना बदोश चरवाहे समुदाय इन लोगों को दैनिक उपयोग और अन्य आवश्यकताओं के लिए भी आवश्यकता प्रदान करती है। मतलब ये है कि जो लोग खाना बदोश होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं, उनके लिए भी जो रिवर है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि जो यूरोपीय लोग हैं उनके लिए मेसोपोटामिया इतनी महत्वपूर्ण क्यों है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छा, एक छोटी सी चीज़ और बता देता हूँ यार, ये बताना मेरे लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर मान लो लेट्स अज्यूम आपसे पूछा जाता है कि जो अगर यहाँ पर है ना, यहाँ, यहाँ पर, अ, बेसिकली एक रिवर का नाम दे देता, दजला का नाम दे देता, या कि दजला रिवर जो है वो मेसोपोटामिया में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका नि-, तो भी आंसर सेम ही होता, <laughs> समझ रहे हो। तो अलग नहीं लिखना। अभी देखो मैं कर, बताऊंगा, अभी एक क्वेश्चन और बताऊंगा जो आया हुआ था, जिसमें आपसे यूफ्रेटस रिवर, ठीक है, फरात रिवर के बारे में पूछा गया था कि फरात रिवर क्या महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, तो सेम ही आंसर लिखना है पूरा का पूरा, सेम ही चीज़ लिखनी है इसमें भी, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट है कि जो यूरोपीय लोग हैं ना उनके लिए भी मेसोपोटामिया इतना महत्वपूर्ण क्यों बन गया। मैं आपको एक है ना चीज़ बताता हूँ। जब मेसोपोटामिया के अंदर 1840 में खुदाई होने वाली थी ना मेसोपोटामिया में, तो सबसे पहले खुदाई के लिए किसने, अ, पैसे वगैरह दिए थे आपको पता है? वो दिए थे जी यूरोपियन न्यूज़पेपर ने। क्यों? ये जो यूरोपियन लोग थे वो इराक के मेसोपोटामिया में इतने ज़्यादा इंटरेस्टेड क्यों थे? इसका रीज़न है, मैं आपको बताता हूँ क्यों। क्योंकि आपको पता है हमारे यूरोप के अंदर सारे के सारे लोग क्या है, क्रिश्चियन है, मैक्सिमम लोग क्रिश्चियन है। तो बेसिकली है ना, क्रिश्चियन की सबसे जो बुक होती है, जो इंपॉर्टेंट बुक मानी जाती है, वो क्या है, हमारी बाइबल है, है ना। तो बाइबल के अंदर है ना ओल्ड टेस्टामेंट का एक, बाइबल का जो पहला भाग है जिसका नाम है ओल्ड टेस्टामेंट, उसके अंदर है ना कुछ चीज़ों का उल्लेख मिलता है, कुछ चीज़ों का डिस्क्रिप्शन मिलता है जो कहीं ना कहीं हमें मेसोपोटामिया की तरफ इशारा करता है। अभी मैं बताऊंगा किन किन चीज़ों का उल्लेख है और उन्हीं चीज़ों की वजह से जो मेसोपोटामिया की इतनी इंपॉर्टेंस है यूरोप में, ठीक है। चलो, तो यूरोपवासियों के लिए मेसोपोटामिया इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि बाइबल का प्रथम जो भाग था ओल्ड टेस्टामेंट, उसमें कई संदर्भों का उल्लेख वगैरह किया है जो कहीं ना कहीं मेसोपोटामिया की तरफ इशारा करता है। जैसे ओल्ड टेस्टामेंट की जो बुक ऑफ जेनेसिस है उसमें शिमार वर्ड का यूज़ किया है, जिसका मतलब है सुमेर ईंटों से बने शहर की भूमि। अब ये सुमेर क्या है? सुमेर मैं आपको बता दूं, मेसोपोटामिया को के अंदर जो सबसे पहली भाषा बोली जाती थी ना वो सुमेर थी या सुमेरियन थी, ठीक है। तो सुमेर वर्ड का यूज़ किया गया है, शिमार वर्ड का यूज़ किया गया, तो कहीं ना कहीं लोगों को लगता है, यूरोपियन लोगों को लगता है कि हाँ ये कहीं ना कहीं मेसोपोटामिया की बात करी गई है। और है ना, हमें ना मेसोपोटामिया के अंदर है ना एक टैबलेट मिलती है, एक तख्ती मिलती है, ठीक है, एक शिलालेख मिलता है, शिलालेख तो नहीं, एक, अ, अ, तख्ती मिलती है, ये, ये लिखना आप, ठीक है, जिसको हम पट्टिका बोलते हैं, एक पट्टिका मिलती है, तख्ती मत लिखना और ना ही शिलालेख लिखना, शिलालेख इंस्क्रिप्शन होता है वो मैं वो मत लिख देना, पट्टिका लिखनी है। तो हमें एक पट्टिका मिलती है जिसमें मैंने एक स्टोरी बता रखी है, किसकी, नोआ की स्टोरी। अब सर ये स्टोरी क्या है, ये बात शायद मैंने आपको बताई भी होगी। तो हुआ क्या था कि मेसोपोटामिया के अंदर है ना एक कहानी बड़ी मशहूर है कि है ना, एक बार है ना मान लो दुनिया ख़त्म होने वाली थी, मान लो क्या एक माना जाता है कि एक टाइम पे दुनिया ख़त्म होने वाली थी, तो भगवान ने एक बंदे को भेजा धरती पे, बाढ़ आने वाली थी तो उसने भेजा, तो उस बंदे ने पता क्या बड़ी सी नाव बनाई और हर, हर जाति के एक जाति से मेरे कहने का मतलब पशु पक्षी का एक हर एक जोड़ा, जानवर का हर एक जोड़ा जो है वो उस शिप में डाल दिया, और उसके बाद जब सब शांत हो गया तो दोबारा से लोगों को उतारा गया, तभी फिर आगे जनरेशन बढ़ी, है ना। और सेम स्टोरी है ना है ना, सेम स्टोरी हमें मेसोपोटामिया भी देखने के लिए मिलती है। यानी ये जो स्टोरी अभी मैंने बताई है ये बाइबल में लिखी हुई है, और उसमें वो जो बंदा था ना जिसने सारे जानवरों का एक एक पेयर रखा, उस हीरो का नाम था नोआ। और यही स्टोरी जो है बड़ी मशहूर है हमारे मेसोपोटामिया के अंदर। बट मेसोपोटामिया के अंदर हीरो का हीरो का नाम है जियोसूद्रा, जिसको हम उतना पिस्टम भी बोलते हैं। MCQ में क्वेश्चन आ सकता है। तो इसी वजह से जो यूरोपियन लोग हैं वो इतना इंटरेस्टेड है कि यार ये स्टोरी तो हमारे वाले में भी लिखी हुई है, है ना। तो ये मैंने बता दिया ना कि जब फ्लड वगैरह आने वाला था तो इसलिए। तो नाइनटीन एटीन सेवेंटी थ्री में जो ब्रिटिश समाचार पत्र थे उन्होंने जो है वो म्यूज़ियम के मतलब म्यूज़ियम जो ब्रिटिश म्यूज़ियम था, ठीक है, ब्रिटिश समाचार पत्र ने ब्रिटिश म्यूजियम म्यूज़ियम द्वारा प्रारंभ किए गए खोज अभियान पर खर्च का खर्च उठाया था। मतलब ब्रिटिश म्यूज़ियम ने जो है वो इस चीज़ पर मेसोपोटामिया पर खुदाई करना शुरू किया था। फिर ब्रिटिश समाचार पत्र था जिसने कहा था कि हम पैसे देंगे, आप खुदाई करो। कब की बात है, 1873 में, है ना। वो सिर्फ वो बाइबल का वो जो रेफरेंस था उसको चेक करना चाह रहे थे। ओके, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आता है कि मेसोपोटामिया में पट्टिकाएँ कैसे बनाई जाती थी। तो जो पट्टिकाएँ होती है ना चिकनी मिट्टी की, वो कैसे बनाई जाती थी उसके बारे में लिखा है। तो लीकी लिपिक जो लिपिक होता है लिखने वाला, चिकनी मिट्टी पे लिखने वाला, वो सबसे पहले क्या करता था, चिकनी मिट्टी या मैं बोलूँ पट्टिकाओं पे लिखने वाले को लिपिक बोलते थे। तो लिपिक क्या करता था, चिकनी मिट्टी को गीला करता था और फिर उसको गूंथ कर थाप कर ऐसे आकार में पट्टिका के रूप में बना देता था जिससे आसानी से हाथों में पकड़ा जा सके, मतलब इस इस साइज़ का बना देता था, इस शेप का। उसके बाद लिपिक पट्टी पट्टी की सतह को चिकना कर देता था ताकि एकदम प्लेन हो जाए, और फिर सरकंडे की तिल्ली से उस पर तीखी नोक से वह नम होने से पहले, यानी ये जो चिकनी मिट्टी है जब तक गीली रहती थी ना, इस पर कीलाकार शब्दों से क्यूनिफॉर्म भाषा से लिख देता था, ठीक है। और एक बार उसको फिर धूप में सुखा देता था, और उसके बाद एक बार धूप में सूखने के बाद है ना उस पर अक्षर जो है वो छप जाते थे, और जो एक बार चेंज नहीं हो सकते थे एक बार लिखने के बाद। और इसी वजह से हमें बहुत सारी पट्टिकाएँ मिली है कहाँ पर, मेसोपोटामिया के अंदर, क्योंकि एक ही बार यूज़ हो सकता था उसका। और सबसे पुरानी पट्टी जो पहली मिली है, सबसे पुरानी मिली है बत्तीस सौ बीसी में, याद रखना बत्तीस सौ ईसा पूर्व के अंदर सबसे पुरानी पट्टिका मिली है हमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से कारक बताते हैं कि उर एक अनियोजित शहर था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लो। और एग्जाम में क्वेश्चन कभी कभार ये भी आ जाता है कि मेसोपोटामिया के जो उर स्थान है उसकी तुलना मोहनजोदारो से करो। मोहनजोदारो भारत की है, ठीक है, और इसमें मोहनजोदारो वर्ड लिखा हुआ है, इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको बुक के अंदर, ठीक है। और यही पूछा है मोहनजोदारो में उसके मोहनजोदारो और उर किस प्रकार अलग थे। देखो दे रखा है ना क्वेश्चन। मेसोपोटामिया के उर शहर के नगर नियोजन का अभाव था, यानी नियोजन अच्छे से नहीं हो रखा था। नियोजन को इंग्लिश में कहते हैं प्लानिंग, प्लानिंग अच्छे से नहीं थी, तो उसकी विशेषता बतानी है। तो ये रीजी विशेषता। सबसे पहले 1930 के दशक में जो हुई खुदाई से यह पता चला कि उर में संकरी और टेढ़ी मेढ़ी गलियां होती थी, जिसका अर्थ यह था कि वहाँ पर पहिए वाली गाड़ियाँ अनेक घरों तक नहीं पहुँच सकती थी और अनाज के बोरे गधे पर लाद कर घरों में ले जाए जाते थे। मतलब है ना 1930 के अंदर जब खुदाई वगैरह हुई उर में, तो हमें पता चला कि वहाँ पर टेढ़ी मेढ़ी और छोटी छोटी गलियाँ थी, ठीक है। और जिसकी वजह से क्या होता था कि जो आ, मतलब जो गाड़ियाँ होती थी, हमारी बैलगाड़ियाँ होती थी, वो अंदर तक नहीं जाती थी, ठीक है। वो बाहर ही जो है उस सामान उतार देती थी और गधों से उन सामानों को अंदर लेके जाया जाता था, गधों वगैरह को पीप की पीठ पर लाद कर। नेक्स्ट है, पतली और घुमावदार गलियाँ से यह भी पता चलता है कि वहाँ पर नगर नियोजन जो है उसका अभाव था, यानी ढंग से सोच कर गलियाँ नहीं बनाई गई थी। आज के टाइम में पत, प, हमारे मोहनजोदाड़ो की खासियत बताऊँ आपको, हमारा जो भारत का मोहनजोदाड़ो था ना, वहाँ पर पहले नालियाँ बनाई गई थी, फिर घर बनाए गए थे, ताकि गंदगी वंदगी ना हो। यहाँ पर उन्होंने बिना सोचे समझे घर बना दिए और घर के आसपास नालियाँ निकाल दी, तो इसकी वजह से उर जो है वहाँ पर प्लानिंग अच्छे से नहीं करी गई थी। भारत में प्लानिंग अच्छी थी, मेसोपोटामिया मोहनजोदाड़ो में प्लानिंग अच्छी थी। नेक्स्ट है कि गलियों के किनारे जल निकासी के लिए उस तरह की नालियाँ नहीं थी जैसे कि हमें मोहनजोदाड़ो में पाई मिलती है। हमारे यहाँ पर पता है क्या, घर के बाहर से नालियाँ जाती थी, इनके यहाँ पर ऐसा नहीं था। इनके यहाँ ना घर के अंदर जो है सारा का सारा कचरा इकट्ठा होता था ना, जो बारिश आती थी ना तो उसका भी पानी घर के भीतर इकट्ठा होता था, और है ना बाहर से मतलब घर के अंदर से नालियाँ जाती थी। <laughs> अभी आप सोचते हो घर के अंदर से नालियाँ, नहीं, वहाँ पर घर के अंदर से, हमारे उर में मेसोपोटामिया में घर के अंदर से नालियाँ वगैरह जाती थी। हमारे मोहनजोदाड़ो में ऐसा नहीं होता। मोहनजोदाड़ो भारत का है, मैं दोबारा से बता देता हूँ, मोहनजोदाड़ो और मेसोपोटामिया में कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। बल्कि नालियाँ उर में घरों के भीतर आंगन में पाई गई थी। मतलब हम मैं जब हमने मेसोपोटामिया के उर शहर में जब खुदाई करी ना, तो हमें पता चला यहाँ तो नालियाँ घर के अंदर से जाती है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ का नगर नियोजन अच्छा नहीं था। घरों की छतों का ढलान के भीतर की ओर था, इसका मतलब है घरों की छतों का ढलान भीतर की ओर था, मतलब जो छत थी वो ऐसी थी कि पानी बारिश का आता था ना, वो फिर नीचे से बीच में टपकता था, फिर घर के जैसे घर है तो छत ऐसी बनाई गई थी और सारा पानी बीच में इकट्ठा होता था, ठीक है। तो ये बात लिखी है, घरों की छतों की ढलान भीतर की ओर होता था, शायद ऐसा इसलिए किया गया था ताकि वर्षा आने पर पानी को घर के भीतर बने हौज तक ले जाया जा सके और वर्षा के पानी भीतर आकर कच्ची गलियां और कीचड़ से ना भर जाए। बेसिकली इसलिए किया गया था क्या ना, कहीं जो बारिश का पानी है उन्हें लगता था कि यार बारिश का पानी सारा का सारा गिरेगा और वो जो है वो गलियों में, यानी गलियों में उतर जाएगा और गलियां जो है वो कीचड़ वगैरह से भर जाएगी। तो इसलिए वो अपने <laughs> घर में क्या करते थे, उन्होंने होदियाँ बनाई हुई थी, हौज वगैरह बनाए हुए थे, वहाँ तक उस पानी को लेकर जाते थे ताकि गलियाँ गंदी ना हो जाए, ठीक है। बट हमारे मोहनजोदाड़ो के अंदर तो ऐसा नहीं था, हमने तो इतनी बढ़िया गलियाँ बनाई हुई थी कि गलियाँ के अंदर नालियाँ थी, तो अगर बारिश का पानी गलियों में जाता भी था तो वो गलियों से वो नालियों में चला जाता था, ठीक है। इसलिए गलियाँ जो है वो कीचड़ नहीं होता था गलियों में। नेक्स्ट आ जाते हैं कि लोग जो है वो घरों का सारा कूड़ा गलियों में डाल देते थे, जैसे गलियों की सतह ऊपर उठ जाती थी। मतलब मैसो हमारे मेसोपोटामिया का जो उर वाला इलाका था ना, लोग इतना कचरा डाल देते थे कि जैसे ये है, इसमें इतना कचरा डाला कि इसकी दहलीज ऊपर उठ गई, और इसी वजह से जो लोग हैं वो भी अपने घर के दहलीज ऊपर उठा के बनाते थे। आज भी होता है, भारत के अंदर भी होता है, आप देखोगे ना। बेसिकली हम क्या करते हैं, घरों के बाहर सीढ़ियाँ बनवाते हैं, और यहाँ से हमारा घर स्टार्ट होता है, है ना। तो मेसोपोटामिया भी ऐसा किया गया था। हमारा रीज़न कुछ और है, उनका रीज़न कुछ और है। वो इसलिए करते थे ताकि कूड़ा वगैरह जो है <laughs> वो फेंके तो एक टाइम पे कूड़ा यहाँ तक आ जाए, है ना। तो मतलब कूड़े को ऊपर तक आने में टाइम लगे, इसकी वजह से। नेक्स्ट है कि यहाँ पर क्या था कि है ना, खिड़कियाँ नहीं होती थी, मैं आपको बता दूँ, दरवाज़ा वगैरह ही होता था, ठीक है, ताकि थोड़ी सी वो बनी रह सके, प्राइवेसी वगैरह बनी रह सके, ठीक है। और यहाँ पर कुछ अंधविश्वास भी थे, जैसे मेन रीज़न था उनका ये मानना था कि घरों की दहलीजें जो है वो उठी होनी चाहिए, तभी धन दौलत आता रहेगा। तो हमारा क्या रीज़न था कि मतलब थोड़ी उनका क्या उनका रीज़न ये था, कूड़ा वगैरह फैलाते थे, है ना, तो उन्होंने खुद ही अपना कर दिया कि जी ये दहलीजें उठाकर बनाओ ताकि जो है घर में पैसे सुख शांति रहे और पैसे वगैरह रहे। बट एक्चुअल में मेन रीज़न ऊपर दहलीज उठाने का ये था ताकि कचरा अगर कोई डाले तो सतह को ऊपर आने में टाइम लगे और उनको प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट है, माना जाता था कि अगर सामने का दरवाज़ा दूसरे के घर की ओर खुल रहा है ना, तो ये गलत बात मानी जाती थी, ठीक है। जैसे कि मान लो आप घर खोल रहे हो, अपना गेट खोल रहे हो, अगर सामने भी किसी का घर है तो ये गलत चीज़ मानी जाती थी। ये माना जाता था कि पति पत्नी के बीच में कलेश होगा। तो होता यह था कि जैसे यहाँ पर कोई घर है, किसी का गेट है, तो दूसरे का घर का गेट सामने वाला यहाँ होता था, ठीक है, कि दोनों एक दूसरे के घर के गेट देख ना पाए, सामने के गेट की तरफ ना खुले, ठीक है, ये वाला। नेक्स्ट है कि उर नगर में कब्रिस्तान भी था और जहाँ पर शासक वगैरह के जो है वो गाड़े गए थे, समाधियाँ वगैरह थी। पर माना जाता था कि जो नॉर्मल लोग थे वो तो है ना अपने घरों के अंदर ही, बीच में ही, घरों के फर्शों में ही दबाया करते थे, दफनाया करते थे लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं कि मंदिर मेसोपोटामिया की संस्कृति का एक अपरिहार्य तथ्य थे, स्पष्ट करें, ठीक है। और मंदिरों में मेसोपोटामिया के मंदिरों को विशेषता बताइए और आरंभिक मंदिरों को घरों के जैसे बनाया जाता था बताइए। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, इसका आंसर बता देता हूं, फिर अब मैं आगे बढ़ूंगा, नीचे रीड करना शुरू करूंगा। तो है ना, जो मेसोपोटामिया के अंदर जो स्टार्टिंग के घर थे ना, उनको है ना मंदिर थे, उनको घरों की तरह बनाया जाता था, क्योंकि ये माना जाता था कि एक्चुअल में मंदिर भी भगवान का घर ही है, तो बिल्कुल उनको घरों की तरह ही बनाया जाता था। इसका आंसर मिल गया। अब मेसोपोटामिया के मंदिर की विशेषता देख लेते हैं। देखो तो सबसे पहले ज्ञात मंदिर छोटा सा देवालय है जो कच्ची ईंटों से बना हुआ था, और ये है 5000 साल पहले की बात, पाँच हज़ार सॉरी पाँच हज़ार ईसा पूर्व पहले की बात, यानी आज से 7000 साल पुरानी बात बता रहा हूँ मैं आपको। सबसे पहला मंदिर जो है वो छोटा सा देवालय था जो कि कच्ची ईंटों से बना हुआ था। मंदिर में विभिन्न विभिन्न प्रकार के देवी देवता होते थे, जैसे एक देवी देवता है जिनका नाम है उर, जो चंद्र देवता होते थे, और एक थी इना, इनाना। इनाना जो थी वो प्रेम और युद्ध की देवी थी, लव एंड वॉर की देवी, ठीक है। यह मंदिर ईंटों से बनाए जाते थे और समय समय पर इनका एरिया जो है वो बड़ा होता गया, मतलब पहले मंदिर इतना था, फिर और बड़ा कर दिया उसको, और बड़ा, ऐसे एरिया जो है बड़ा होता गया। खुले आंगन की चारों ओर कई कमरे बने हुए थे, मतलब ये मेन मंदिर था, उसके चारों तरफ बहुत सारे कमरे वगैरह बने हुए थे। कुछ प्रारंभिक मंदिर साधारण घरों से अलग किस्म के नहीं होते थे, मतलब स्टार्टिंग में सेम ही होते थे, क्योंकि वो भी देवता का घर ही माना जाता था। मंदिरों की भीतर दीवारें कुछ अंतरालों के बाद भीतर और बाहर की ओर मुड़ी हुई होती थी। यह मंदिर की विशेषता थी। इसका मतलब क्या है कि जैसे मंदिर है, तो जो बाहर की दीवारें होती थी ना वो ऐसे ऐसे नहीं होती थी, वो पता कैसे होती थी, ध्यान से देखना, ये मंदिर है तो वो दीवारें ऐसी होती थी, ऐसी, समझ रहे हो, टेढ़ी, मतलब थोड़ा घुमावदार, ऐसे ऐसे नहीं बनता था, है ना, जैसे ये होता है ना, जैसे ऐसे, ये ये त्रिकोण नहीं बनता था, समझ रहे हो ना आप, ये एंगल नहीं था, मतलब यहाँ पर एज नहीं था इसका, ठीक है, घुमावदार बनाया जाता था, थोड़ा सा अंदर की तरफ मुड़ा हुआ होता था, ठीक है, ऐसे। नेक्स्ट है कि देवी देवता के बारे में लिखा हुआ है कि, और ये आठ नंबर का क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं, ठीक है, तो इसलिए थोड़ा सा और बड़ा लिखा हुआ है मैंने कि जहाँ पर देवी देवता जो है वो केंद्र बिंदु होते थे पूजा के, है ना, और उनको अलग अलग चीज़ें चढ़ाई जाती थी, अन्न, दही, मछली, ये सारे के सारे चढ़ावा चढ़ाया जाता था, ठीक है। और आराध्य देव जो है वो सैद्धांतिक रूप से हर चीज़ के मालिक, खेतों के, मत्स्य क्षेत्रों के, है ना, और साथ में पशुधन का स्वामी माना जाता था इनको, यानी हर चीज़ का स्वामी माना जाता था भगवान को। समय आने पर उपज को उत्पादित वस्तुओं में बदले उत्पादित वस्तुओं के उत्पादित वस्तुओं में बदलने की प्रक्रिया, जैसे निकाल, मतलब जैसे अनाज निकालना, है ना, और साथ में पीसना, ये सारी की सारी ऊन बनाना, ऊन से कपड़े बुनना, ये सारे के सारे काम मंदिर के आसपास ही होते थे। तो इसलिए मंदिर जो है ना वो एक अच्छा केंद्र बन गया था लेखन कला और शहरी जीवन का, ये भी याद रखना आप, ठीक है। मंदिर में लोग डोनेशन भी देते थे, मेरी बात सुनना, मंदिर में लोग डोनेशन भी देते थे, तो किसने कितना डोनेशन दिया ये भी लिखा जाता था। इसी वजह से माना जाता है कि लेखन प्रणाली की शुरुआत साउथ में हमारे मेसोपोटामिया का जो दक्षिणी क्षेत्र था, जो रेगिस्तान वाला इलाका था, वहाँ के मंदिरों से शुरू हुई थी, ठीक है। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि मेसोपोटामिया के मोहरे के निर्माण का महत्व बताइए। तो मोहरे क्या होती है ये मैं आपको वैसे ही बताता हूँ, ध्यान से सुनना। देखो देखो देखो, सिंपल सीधी बात है। ये मोहरे जो है ना, पता क्यों बनाई जाती थी? ताकि एक जगह से दूसरी जगह जब नदियों से व्यापार हो ना, या व्यापार हो, नॉर्मली व्यापार हो, तो अगर कोई व्यापार में कोई चोरी वगैरह करे तो पकड़ा जा सके। इसका क्या मतलब है, देखो, मान लो मान लो मैं यहाँ से कोई सामान है ना, फरात रिवर से यहाँ से यहाँ भेज रहा हूँ, यहाँ पर कोई सामान है, तो मैंने क्या किया, बोरी के मुंह पर सील लगा दी, मोहर लगा दी, ठीक है। अब अगर यहाँ पर वो सामान उतरा, जिस भी बंदे को मेरे को देना था उसके पास आया और वो देखता है मोहर टूटी हुई है, क्योंकि बैग को खोल, अगर किसी बंदे को चोरी वोरी करनी होगी बैग को खोलना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर वो बैग को फाड़ेगा तो तो देखते ही पता चल जाएगा, तो सील को तोड़ेगा, तो इससे पता चल जाता था कि किसी बंदे ने जो है वो सामान को निकाला है। तो ये इसी वजह से जो है वो मोहरों का उपयोग किया जाता था, ठीक है। नेक्स्ट है कि मेसोपोटामिया के शहरीकरण का महत्व बताइए और मेसोपोटामिया में शहरीकरण की विशेषता बताइए, ठीक है। सबसे पहले मेसोपोटामिया के शहर के बारे में बताना है। शहर और कस्बे सिर्फ बड़ी आबादी वाले क्षेत्र नहीं थे। यहाँ पर बेसिकली शहर होता क्या है, मेसोपोटामिया में शहर उसको माना जाता था जहाँ पर खेती के अलावा भी लोग जो हैं वो मैक्सिमम काम करते हो, ठीक है।
और यहाँ पर ज़्यादातर विनिर्माण, ओके, और व्यापार वगैरह और सेवाएं वगैरह शामिल हो, उसी को हम शहर मानते थे। यहाँ पर सबसे अनोखी बात पता है क्या थी? वो थी श्रम विभाजन। यहाँ पर लोगों के काम बटे हुए थे। देखो गाँव में क्या होता था, हमारा ग्रामीण इलाकों में क्या होता था कि मान लो एक पर्सन है, वो किसान भी है, किसानी भी करनी पड़ती है, वो अब, आ, अपने मान लो कपड़े वगैरह फट जाते हैं तो उसको सिलने का काम भी करता पड़ता है, औजार खुद ही बनाता है वो, लोहार भी खुद बन जाता है वो, है ना। तो ये सारे काम उसे खुद करने पड़ते हैं। बट शहरों की खासियत ये होती है यहाँ पर श्रम विभाजन है। इसका मतलब लोहे का काम करना है तो लोहार करेगा, जूते सिलवाने हैं तो कॉबलर करेगा, अगर आपको कपड़े सिलवाने हैं तो दर्जी। यहाँ पर काम सबका बटा हुआ होता है, श्रम विभाजन होता है, ठीक है। विभिन्न लोग आपस में लेन देन के माध्यम से एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। यहाँ पर जो होते हैं लोग एक दूसरे पर आत्मनिर्भर नहीं होते, डिपेंडेंट होते हैं। जैसे मैं, मेरे को कोई कपड़ों का काम करवाना है तो मैं दर्जी के पास जाऊँगा मैं, क्योंकि मैं खुद नहीं कर सकता, है ना। मेरे को जूते का काम करवाना है तो मेरे को कॉबलर के पास जाना पड़ेगा, मैं खुद नहीं कर सकता। तो ये शहरों की यही खासियत होती है, एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, ठीक है। और शहरी जो होती हैं विनिर्माता, वो ईंधन, धातु, ये विभिन्न प्रकार की चीज़ें वगैरह के लिए कहीं ना कहीं आप कह सकते हो दूसरी जगह से मंगवाते हैं। जैसे जैसे मान लो दिल्ली भी एक शहर है, तो यहाँ पर भी जो बाकी चीज़ें हैं, धातु वगैरह हैं, पत्थर वगैरह, लकड़ी वगैरह है ना, जंगलों से आती है। तो शहर इसलिए भी डिपेंडेंट है गाँव पे, यस सर नो। और खाद्य पदार्थ के लिए भी हम अपने गाँव पे डिपेंडेंट हैं। शहरों में जैसे दिल्ली है, दिल्ली में इतनी खेती थोड़ा ना होती है, हमारा सारा प्रोडक्शन तो हरियाणा से आता है, कभी कभार यूपी से आता है, गन्ने खासकर ज़्यादातर, और पंजाब से आता है। तो ज़्यादातर प्रोडक्शन हमारा शहरों वाले इलाके का गाँव से आता है। शहरी अर्थव्यवस्था को अक्सर लिखित रिकॉर्ड रखने की आवश्यकता पड़ती है। देखो गांव में हर बंदा है ना अपना काम सारा का सारा खुद करता है, तो उसको कोई लिखा पढ़ी की ज़रूरत नहीं है। बट गांव में, बट शहरों में क्या होता है, शहर में एक बंदा है, वो कॉबलर के पास जा रहा है, वो दर्जी के पास जा रहा है, दर्जी कह रहा है दो दिन बाद जो है वो ले लेना कपड़े, वो कहता है भाई मेरे को रिकॉर्ड दो, तो उसको लिख कर देता है। तो बेसिकली माना जाता है कि लेखन व्यवस्था की शहरी जो अर्थव्यवस्था है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी लिखित रिकॉर्ड। तो इसलिए एक बात आपको समझ आ गई। अगर मैं आपको बोलता हूँ कि मेसोपोटामिया में दक्षिण के अंदर सबसे पहले हमें पट्टिकाएँ मिली हैं, तो इसका पता है क्या मतलब है? इसका मतलब है यहाँ पर शहरी व्यवस्था थी, है ना। क्योंकि पट्टिकाओं की ज़रूरत, लिखा पढ़ी की ज़रूरत तो तभी पड़ती है ना जब रिकॉर्ड रखने की ज़रूरत तभी पड़ती है जब कोई चीज़ आप ले रहे हो, दे रहे हो, उसको रिकॉर्ड रखना ज़रूरी है, है ना। तो इसी वजह से माना जाता है कि शहरी जीवन जो था उसके लिए लिखित रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट है कि मेसोपोटामिया में माल की आवाजाही के लिए कौन सा परिवहन महत्वपूर्ण था और क्यों? ईजी क्वेश्चन। परिवहन क्या होता है? एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए जो मार्ग था उसी को परिवहन कहते हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह ले के जाता है। और सबसे सस्ता परिवहन कौन सा था? जलमार्ग। जलमार्ग क्या, हमारे दजला और फरात रिवर से एक जगह से दूसरी जगह चीज़ें भेजी जाती थी। और ये सबसे सस्ता क्यों था? देखो अगर बैलगाड़ी को ले जाओगे आप तो टाइम भी लगेगा, है ना, और आप सारी बहुत सारी चीज़ें एक साथ नहीं लेके जा सकते। हम कितना डालोगे आप बैल की पीठ पे। दूसरी बात यह है कि आपको जानवरों को चारा भी खिलाना है, ये सारी की सारी चीज़ें करनी है। बट ये सारी चीज़ें जो है वो जल मार्ग में ऐसा नहीं होता। शिप, आपने नौका बनाई, अपनी नाव वगैरह बनाई, सामान डाल दिया उसमें, कुछ शिप को तो कुछ खिलाने की ज़रूरत नहीं है ना पिलाने की ज़रूरत है, चप्पू मारते हुए ले गए, आ गए, पहुँच गए, बस हो गया, है ना। तो इसलिए अच्छा माना जाता था।
समय कम लगता था, है ना, इस और जानवर को चारा वगैरह भी नहीं खिलाना पड़ता था पानी वाले में, तो इसी वजह से पानी का माध्यम जो है वो आ, मतलब पानी के माध्यम के साथ ये सारी दिक्कतें नहीं थी, समय ज़्यादा नहीं लगता था, खर्चा नहीं होता था जानवरों का और बोझ नहीं बनते थे। तो ये सारी बातें लिखी हुई है। नेक्स्ट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मारी के अंदर जो पशु पालक होते थे ना और किसान होते थे, उनके ना आपस में लड़ाई होती रहती थी। अच्छा, उससे पहले नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाए उससे पहले मैं बता दूं, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। और हमारा ना एक और चैनल है, ठीक है, जिसका नाम है मेन पॉइंट टेक, ठीक है, ये हमारा चैनल है। बेसिकली इस पर मैं ये बताता हूँ कि एक स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर मैं अलग अलग वीडियोस वगैरह बनाता हूँ कि एक वीडियो एक यू मतलब कैसे अर्न कर सकता है, एनिमेशन वीडियो से कैसे अर्न कर सकता है, दूसरे की वीडियो कॉपी करके कैसे अर्न कर सकता है। तो ये बहुत सारी चीज़ें बताता हूँ इस चैनल पे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर लेना, ठीक है। बाकी अ, अगर अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कर लेना, बाकी इस वीडियो का फ़ायदा उठाना, क्योंकि देखो मैं आपको बता दूं, बहुत सारे बच्चे जो हैं मेरे पास मैसेज आते रहते हैं, जो बच्चे बोलते हैं कि सर मेरे को अकाउंट अटैच करना है, कैसे करना है बता दो। अकाउंट अटैच करने का मतलब समझते हो आप? अकाउंट अटैच करने का मतलब होता है बंदे ने अपने सौ डॉलर कंप्लीट करने हैं, अब उसको उसको अकाउंट में लेने हैं। बहुत सारे बच्चे तो नाइन्थ वाले हैं, ठीक है, और वो अपने फादर का अकाउंट लगवाते हैं फिर, क्योंकि वो अपना तो अकाउंट लगवा नहीं सकते। अट्ठारह प्लस जो है, अट्ठारह से कम जो है आप अपना अकाउंट नहीं लगवा सकते, पैसे आपके अकाउंट में नहीं आएंगे, आपको अपने फादर के अकाउंट में ही डलवाने पड़ेंगे पैसे, अपनी मदर के अकाउंट में डलवाने पड़ेंगे। तो देख के बहुत अच्छा लगता है। और अब तो आप ट्वेल्थ में हो, इलेवेंथ में हो, तो थोड़ा बहुत तो कोशिश करो अर्न करने की। ज़रूरी नहीं है एनिमेशन वीडियो, कुछ भी एनिमेशन वीडियो हो गई, शॉर्ट्स हो गई, कुछ भी। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मैंने बता रखी है कि आप कैसे कर सकते हो, एडिटिंग वगैरह, वेबसाइट कैसे बना सकते हो फ्री में, ये भी चीज़ आपको आनी चाहिए। और भी बहुत सारी चीज़ें मैंने बता रखी है। अमेज़न से आप कैसे कमा सकते हो, अगर किसी बच्चे को पढ़ाना है, अगर किसी बच्चे को पढ़ाना है तो मैंने आपको बता भी रखा है कि टैब कौन सा बढ़िया रहता है। ये सारी चीज़ें जो है वो मैंने यहाँ पर बता रखी है। तो चैनल को आप सब्सक्राइब वगैरह कर सकते हो, ठीक है। आ जाते हैं जी थोड़ा सा और आगे, ठीक है, नेक्स्ट वाले। अच्छा हाँ, इंग्लिश में मैं pdf अपलोड करूँगा, अगर आपको इंग्लिश मीडियम में फ्रेंड हो तो उसको बता देना, ठीक है। चलो तो मैं आपको बता दूँ, मारी एक इलाका था। पहली बात तो मारी के बारे में याद रखना कि ये ना, ये हमारी एक शाही राजधानी थी, शाही राजधानी है ना। एक नंबर में क्वेश्चन आ सकता है, वैसे तो मैं बता ही दिया आपको, MCQ अलग से वीडियो देखनी पड़ेगी आपको, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा MCQ की वीडियो का। तो ये जो हमारी शाही राजधानी थी ना, जो मारी था, वहाँ पर जो पशुपालक है और जो किसान है उनके बीच में लड़ाई झगड़ा होता रहता था, ठीक है। क्यों, ये बताना आपको। यहाँ आपसे पूछे कि खाना बदोश चरवाहे जो हैं वो शहरी जीवन के लिए खतरा क्यों थे, ये भी आपको बताना है। देखो देखो देखो, मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ। जो हमारे किसान थे ना और जो हमारे पशुपालक थे, पशुपालक कौन होते हैं? जो जानवर वगैरह एक जगह से दूसरी जगह ले लेके घूमते हैं। किसान का क्या होते हैं? जो एक जगह खेती करते हैं। तो इन दोनों की है ना मारी में एक दूसरे से बिल्कुल नहीं बनती थी। क्यों? क्योंकि पता है क्या होता था, जो हमारे किसान है ना वो हमारे चरवाहों को अपने जानवर लेके उनके खेतों से निकलने नहीं देते थे। इसके लिए जो चरवाहे हैं वो हमारे किसानों पर गुस्सा रहते थे, ठीक है। मान लो उनको कोई अ, खेत पार करना है और खेत के पास नदी है पार करके, तो ये अपने खेतों से गुजरने नहीं देते थे किसान। तो इसके लिए जो खाना बदोश लोग हैं या जो मैं कहूँ चरवाहे हैं वो किसान से गुस्सा रहते थे। और किस, और किसान से गुस्सा रहने का, और जो किसान है वो भी इनसे गुस्सा रहते थे। क्यों? क्योंकि ये कभी कभार ये खेत तो ख़राब खरीद देते थे जब जाते थे। और दूसरी बात यह है कि ये कभी कभार क्या करते थे, ये तो एक जगह रहते नहीं है, खाना बदोश लोग थे तो पशु चालक एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे। तो इसलिए क्या करते थे, कभी कभार किसान की जो प्रोडक्शन होता था ना उसको लूट लेते थे, ये देखो माल लूट लेते थे और चले जाते थे। अब इनको पकड़ भी नहीं सकते क्योंकि इनका एक घर तो है ही नहीं, ठीक है। और राजा भी जो है ना वो ये पशुपालक पे थोड़ा सा एक तरह से आप कह सकते हो नज़र रखता था, क्योंकि इनको डर लगा रहता था अरे तो इनका कोई घर तो है नहीं, पकड़ेंगे तो पकड़ेंगे किसको, इसलिए इन पर नज़र वगैरह रखना ज़रूरी हो गया था, ठीक है। तो इसलिए शहरी जीवन के लिए खतरा थे, क्योंकि चोर वगैरह और ये सारी चीज़ें हरकतें ना हो, इसके लिए ध्यान रखना पड़ता था इसका, ठीक है। नेक्स्ट है कि मेसोपोटामिया में लोगों के जीवन की व्याख्या करें। मेसोपोटामिया में पहले तो मैं बता दूं एकल परिवार था, है ना, मतलब माता पिता और बच्चे रहते थे बस। परिवार का जो मुखिया होता था वो पिता होता था या पति होता था, ठीक है। विवाह का क्या सिस्टम था, यहाँ पर विवाह करने की इच्छा के बारे में घोषणा वगैरह की जाती थी और जो वधू होती थी उसको वधू के माता पिता उसके विवाह के लिए अपनी सहमति देते थे, लड़की के बोलते थे हाँ भाई हम भी रेडी हैं शादी के लिए, ठीक है। बाद में क्या होता था कि जो वर वर पक्ष के लोग हैं ना वो वधू को कुछ उपहार वगैरह देते थे, मतलब जो लड़के वाले हैं वो लड़की वाले को कुछ उपहार वगैरह देते थे। उसके बाद पूरी रस्म वगैरह पूरी की जाती थी। उसके बाद जो लड़के के लड़, लड़की लड़के की माता होती थी वो उस लड़की को लेने जाती थी, यानी जो सास है वो अपनी बहू को लेने जाती थी, ठीक है। और उससे पहले वो दोनों मिलकर मंदिर वंदिर जाते थे और उसमें वो जो भी चढ़ावा वगैरह एक दूसरे को उपहार वगैरह देते थे वो एक्सचेंज वगैरह करते थे, ठीक है। जो नववधू होती थी उसको सास लेने जाती थी, मैं बता ही चुका हूँ। और जो वधू होती थी उसको पिता की दाय का हिस्सा जो है वो दे दे दिया जाता था, मतलब शादी के टाइम में जो भी उसका हिस्सा बनता है प्रॉपर्टी में वो दे दिया जाता था। और जो पत, प, प, पिता का जो दूसरा घर होता था, पशुधन खेत वगैरह होते थे ना, वो सारे पुत्रों के नाम दिए जाते। मतलब जो बेटी होती थी ना उसको सिर्फ पैसे वगैरह जो भी उपहार वगैरह वो दिए जाते थे, बाकी घर की प्रॉपर्टी का हिस्सा तो मेल का ही होता था। ओके, मारी की विशेषता बताओ। मारी की विशेषता तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि वो एक शाही राजधानी थी 2000 ईसा पूर्व में। इसका जो राजा था ना उसका नाम याद रखना, इसका नाम था जिम्रिलिम। क्या बोला? जिम्रिलिम, ठीक है। और यहाँ पर मैंने आपको बता दिया मारी में किसान और पशुचारक की लड़ाई चलती रहती थी। और ये जो मारी का राजा था ना वो एमोराइट समुदाय से था। किससे था? एमोराइट से। ये MCQ में क्वेश्चन दे रखा है मैंने। और ये जो एमोराइट्स लोग होते थे ना ये एक देवता की पूजा करते थे जिनका नाम था डेगन, और एक किसके देवता थे? स्टेपी के देवता थे, है ना। वो याद है ना, ऊंचे बड़े मैदान जो है, खुले मैदान, उनको स्टेपी कहते थे। एक और बात बताता हूँ मैं आपको कि जो हमारा जिम्रिलिम था ये तो पता चली गया होगा, एमोराइट से था। और ये भी बात मैं आपको बता चुका हूँ कि जो राजा था ना वो हमेशा सतर्क और सावधान रहता था। वो देखता रहता था कि जो लोग हैं वो जो पशु चारक वगैरह है ना, उन पे नज़र रखता रहता था कि उनके खिलाफ वो कोई षड्यंत्र ना कर पा रहे हो, ठीक है। साथ में मारी जो था वो व्यापारिक स्थल भी था। यहाँ पर फरात नदी से लकड़ियाँ, रांगा, तांबा, है ना, मदिरा, ये सारी की सारी चीज़ें तुर्की, सीरिया और लेबनान वगैरह से आई आती थी, ठीक है। और साथ में ये टैक्स वगैरह भी वसूलते थे। और मैं आपको बता दूँ कि मेसोपोटामिया के अंदर जो है ना तांबे वगैरह एक आइलैंड से आते थे जिसका नाम था अलेशिया, जो साइप्रस के अंदर पड़ता है, ठीक है। साइप्रस के अंदर एक आइलैंड पड़ता है जिसका नाम है अलेशिया, वहाँ से आता था तांबा वगैरह। ओके, तांबा क्या होता है? ब्रॉन्ज को कहते हैं। टिन और अ, अ, टिन और तांबे का व्यापार के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर था अलेशिया। एक नंबर में ये भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि मेसोपोटामिया के लोग, मेसोपोटामिया के अंदर रहने लोग समय समय पर स्थानांतरित करते रहते थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे। पहले मैं एक बार चेक कर लेता हूँ रिकॉर्ड हो रहा है ना। हाँ जी, रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है जी। तो मेसोपोटामिया के अंदर ना जो लोग थे वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे, ठीक है। और अ, मतलब एक जगह से दूसरी जगह अपने गाँव को चेंज करते रहते थे। उसका क्या रीज़न था? तो सबसे पहले तो प्राकृतिक, अगर देखो एक रीज़न ये था, अगर मान लो खेती ख़राब हो जाए, ज़मीन ख़राब हो जाए, तो उनको क्या करना पड़ता था, एक जगह से दूसरी जगह जो है वो जाना पड़ता था। कभी कभार बाढ़ आ जाती थी, है ना, प्राकृतिक उर्वरकता ज़मीन की ख़त्म हो जाती थी, है ना, या कृषि पर कोई ख़तरा आ जाता था, या रिवर जो है वो अपना कभी कभार जो नदी है वो अपना रास्ता बदल लेती थी, है ना। तो इस वजह से क्या होता था, एक पर्सन को अपना जो गाँव है वो बदलना पड़ता था, है ना। किसकी वजह से? मान लो मिट्टी की उपजाऊता ख़त्म हो गई, बारिश का पानी इतना आ गया कि बाढ़ आ गई, या कभी कभार सूखा पड़ गया, या रस, रिवर ने अपना रास्ता बदल लिया। तो इस वजह से जो है वो मेसोपोटामिया के अंदर लोग जो हैं वो एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते थे। सेकंड रीज़न क्या है कि कुछ मानव निर्मित समस्या भी थी, जैसे किसी दूसरे आ, आ, क्या कहते हैं एरिया के मतलब दूसरे गांव वाले ने आपके गांव वाले एरिया पर हमला वगैरह कर दिया, या मान लो रिवर आ रही है तो रिवर में जो ऊपर लोग रहते हैं उन्होंने पानी का इतना यूज़ कर लिया कि नीचे पानी बचा ही नहीं, तो उनको अपना गाँव चेंज कर कर कहीं और जाना पड़ता था जहाँ पर उनको पानी अवेलेबल हो जाए। तो इस वजह से कुछ मानव कारक भी थे और कुछ नेचुरल भी थे। प्राकृतिक तो समझ आ गए आपको, जैसे मिट्टी की प्राकृतिक उपजाऊता ख़त्म हो गई या बाढ़ आ गई, इसको तो कोई खुद नहीं ला सकता, है ना, या सूखा पड़ गया, है ना, या रिवर ने अपना रास्ता चेंज कर लिया, इसमें कुछ नहीं हो सकता, ये तो नेचुरल है। बट मानव निर्मित भी थी, जैसे लड़ाई हो जाती थी कभी कभार, या पानी जो है वो सिर्फ ऊपर के गाँव वालों को मिलता था, वो अपनी तरफ मोड़ लेते थे, तो ये कुछ रीज़न माने जाते थे। ठीक है जी, क्लियर हो गया। एक छोटी सी चीज़ और है वो मैं बता देता हूँ आपको। सबसे पहले एक चीज़ तो मैं आपको बता चुका हूँ, ये इंग्लिश वाली pdf है, बट don't worry हिंदी में ही समझाऊंगा, मेरा बस समझाने का मोटिव है। एक क्वेश्चन था ना कि मैंने आपको वैसे तो ये बात बता दी है आपको, है ना, एग्जाम में अलग से भी क्वेश्चन आ सकता है कि ये बताओ कि जो यूफ्रेटस रिवर रिवर है हमारी, फरात रिवर है, वो क्यों इतनी इंपॉर्टेंट थी। तो वही बताना है कि वो है वो ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करती थी, परिवहन का एक अच्छा साधन था, है ना, जो हमारा पड़ोस था यानी ईरान वगैरह से और तुर्की वगैरह से चीज़ें वगैरह आती जाती रहती थी। ओके, और ट्रेड वगैरह के लिए, व्यापार के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट थी हमारी रिवर। बस यही आपको बताना है, ठीक है।
बाकी एनसीईआरटी का ये वाला क्वेश्चन है, MCQ में आ सकता है, ठीक है। क्या क्या क्वेश्चन है आपको बता रखा है कि आपको सबसे पहले ये बताना है कि जो हमारा शहरीकरण है उसके लिए क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। देखो खेतों में ज़्यादा प्रोडक्शन होगा तभी शहरीकरण होगा, पानी का ट्रांसपोर्टेशन अच्छा होगा तभी शहरीकरण होगा, है ना। और तो ये चीज़ें हमें चाहिए शहरीकरण होने के लिए। और जब शहरीकरण हो जाता है तो उससे क्या होता है, शहरीकरण होने के बाद क्या क्या होता है, आउटकम क्या निकलता है कि ट्रांसपोर्टेशन अच्छा हो जाता है और ट्रेड वगैरह हमारा बढ़ जाता है शहरीकरण होने के बाद, ठीक है। तो क्या क्या हमने देखा, शहरीकरण, अगर शहरीकरण आपको करना है तो शहरीकरण के लिए क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, खेती बाड़ी अच्छी होनी चाहिए, पानी का ट्रांसपोर्टेशन होना चाहिए और यहाँ पर लोगों के काम बटा होना चाहिए। अगर ये चीज़ें हो रही है तो शहरीकरण होगा ही होगा, ठीक है। और शहरीकरण अगर आ, ये शहरीकरण करने के लिए ये चीज़ें चाहिए और शहरीकरण हो जाता है तो क्या क्या चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेगी, बढ़िया ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम और व्यापार वगैरह देखने के लिए मिलेगा, है ना। यातायात का बढ़िया साधन भी मिलेगा और व्यापार वगैरह मिलेगा, ओके। और क्या क्या चीज़ें हैं जो अर्बनाइजेशन और कर सकती है, मतलब अर्बनाइजेशन को और बढ़ाने के लिए क्या क्या कर सकते हो आप। जब देखो मेटल और स्टोन वगैरह की कमी आएगी तो उससे अर्बनाइजेशन होगा, शहरीकरण होगा, होगा। अगर ये चीज़ आपको समझ नहीं आ रही है ना, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है बच्चे, MCQ में फिर भी करवाऊंगा दोबारा से, बट फिर भी देखो बताना फ़र्ज़ है। अब देखो किसी एरिया के अंदर अगर मेटल वगैरह या आप कह सकते हो धातु वगैरह की कमी है तो वो दूसरे एरिया से मंगवाएंगे, तो इसी व्यापार को तो वो कहते हैं शहरीकरण। अगर वहाँ पर वो सील वगैरह है, मोहरे वगैरह हैं, है ना, मोहरे वगैरह का अगर व्यापार ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसके कारण भी एक तरह से शहरीकरण होगा, यस और नो, होगा नहीं होगा। और किंग जो है अपनी मिलिट्री बना लेता है तो उसकी वजह से भी शहरीकरण होगा, होगा नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्यों? देखो अगर सैनिक इतने सारे बना देगा, सैनिक को खाने के लिए चाहिए, खाने के लिए ज़्यादा प्रोडक्शन होगा, ज़्यादा प्रोडक्शन जो होगा वो किसान करेंगे और बाकी जो लोग हैं वो अपना अपना काम करेंगे, है ना। अपना अपना काम वो कब कर पाएंगे, जब शहरीकरण होगा, जब जो किसान है वो ज़्यादा फार्मिंग करेगा। I hope ये पूरा का पूरा आपको क्लियर हो गया हो। pdf का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, दोबारा से बता दूं, एक एक क्वेश्चन दिमाग में कंट्रोल सी और कंट्रोल वी दबा के छाप लेना, क्योंकि आएगा इसमें से ही, बहुत बार बता चुका हूँ मैं, ठीक है बच्चे। डाउट हो तो बता ही चुका हूँ, भरत कुमार खोरवाल वाला चैनल पे जो भी वीडियो है लाइव वाली वो देख लेना, दिमाग के अंदर से डाउट एकदम निकल जाएगा। दूसरी बात है, MCQ की वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो देखना मत भूलना। वैसे तो MCQ मैं ये वाले चैनल पे भी करवा दूंगा, ठीक है। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for your support, bye bye.